पचपावली थाना अंतर्गत 307 का मामला सामने आया है। जादू टोना के शक पर आरोपी ने एक बुआ पर जानलेवा हमला बोल दिया। प्राप्त जानकारी अनुसार जख्मी शेख खान अजीम खान ये बुआ का काम करता है। आरोपी मोहम्मद तजीम कुरैशी वेल शेख को शक था कि जख्मी उसके घर वालों को वश में कर रहा है। वो जैसा बोलता है वैसा वे करते हैं। इसी शक से क्रोधित होकर आरोपी ने सोमवार की रात को हमला बोल शेख को जख्मी कर दिया। इस मामले की शिकायत मिलते ही पुलिस ने आरोपी को मोहम्मद तजीम कुरैशी वल शेख को गिरफ्तार किया है। जख्मी को अस्पताल में भर्ती कराया गया है। आगे की जांच चल रही है।
नमस्कार, मैं PSI Rajesh Dongre, Pachpaoli police station. हमारे पुलिस स्टेशन के अंतर्गत तारीख 25 बारह 2023 को रात को पौने आठ बजे के लगभग हमको माहिती मिली कि 80 फुट रोड है टेका में, वहाँ किसी बुजुर्ग को किसी लड़के ने चाकू मार दिया। हम सब लोग स्पॉट के ऊपर पहुँचे तो वहाँ हमको मालूम पड़ा कि जख्मी है शेख अकील उर्फ बाबा वल्द शेख उमर, उम्र 75 वर्ष। ये माजरी रहमत नगर पुलिस थाना यशोधरा नगर के हद में आता है। ये वहाँ रहते हैं। ये आदमी बाबागिरी करता है और इस गुने का जो आरोपी है जिसको हमने अरेस्ट किया उसका नाम है मोहम्मद तंजीम कुरैशी वल्द मोहम्मद इकबाल कुरैशी। ये 19 साल का लड़का है, टेका नई बस्ती में रहता है, अबू बकर मस्जिद के पास। ये जो ज़ख्मी है शेख अखिल उर्फ बाबा, ये बाबागिरी करता था और ये ये जो आरोपी है मोहम्मद तंजीम कुरैशी, इसके घर में भी जाता था, कुछ ताबीज़ वगैरह बना के देता था, पानी वगैरह देता था और उसके बिहाफ में आरोपी के घर वाले ये जख्मी को पैसे देते थे। तो उसका इफेक्ट इतना पड़ा कि ये जो आरोपी है इसके घर के लोग ये आरोपी का भी सुनते नहीं थे। आरोपी का ये कहना है कि ये जो ज़ख्मी है शेख अखिल उर्फ बाबा, ये उसके पूरे प्रभाव में थे और उसके वजह से उसके पूरे घर का वातावरण बिगड़ गया था। उस चीज़ की उसको चिढ़ थी कि ये आदमी आता है और मेरे घर वालों को कुछ तो भी तावीज़ दे रहा है, पानी दे रहा है और मेरे घर का वातावरण पूरा ख़राब कर रहा है। यही उस गुने के पीछे का हेतु है और इसी कारण से उसने चाकू से उसको मारहान किया है। जख्मी ने हमको ओरली थोड़ी बहुत माहिती उसकी दिया था। बाकी काम हमारे पुलिस स्टेशन के जो डीबी डीबी पार्टी के लोग हैं, जिसमें हेड कांस्टेबल ज्ञानेश्वर भोगे, दिलीप पवार और उनकी टीम के इमरान शेख, अंकुश राठौड़, वासुदेव जयपुरकर, गणेश ठाकरे, रोमेश, इन लोगों ने उसको ढूंढा। काफ़ी मेहनत किया। उस एरिया में किसी को फाइंड आउट करना इतना आसान नहीं होता, मगर इन्होंने किया और एक टाइम बार में इन्होंने उसको ढूंढ के निकाला और उसको अरेस्ट किया।
कैमरा पर्सन अखिलेश भारद्वाज के साथ अभिषेक पानसी की रिपोर्ट।